Hello and welcome back to my channel. मेथी मटर मलाई आप हमेशा बनाते हैं, पर जो मेथी मटर मलाई आप बनाते हैं, उसमें आप डालते हैं अच्छे क्वांटिटी में मलाई, जो कि हो जाता है अनहेल्दी। इसीलिए मैं बहुत ही ज़्यादा हेल्दी वर्जन लेके आई हूँ मेथी मटर मलाई का। I am sure आपने ऐसे कभी ट्राई नहीं किया होगा। ये हंड्रेड परसेंट वेगन रेसिपी है। तो चलिए शुरू करते हैं। वीडियो पसंद आ जाए तो चैनल को कर दीजिएगा सब्सक्राइब और आइए देखिए कैसे बनाया। पैन में एक टेबल स्पून ऑयल लेंगे और एक टीस्पून जीरा ले लेंगे यहाँ पे और उसके बाद एक टीस्पून यहाँ पे राई ले लेंगे। उसके बाद इनके चटकते ही हम यहाँ पे ले लेंगे दो से तीन मीडियम साइज़ के प्याज और इसको अच्छी तरीके से हमें भून लेना है। एकदम इस तरीके से हमें ब्राउन कर लेना है, पर जलाना नहीं है। दो मीडियम साइज़ के टमाटर को बहुत ही बारीक हमने चॉप करा है और अब क्या करने वाले हैं, इसको भी हम इस तरीके से बहुत अच्छी तरीके से भून लेंगे लो टू मीडियम फ्लेम पर। उसके बाद एक टेबलस्पून अदरक लहसुन का पेस्ट डालकर इसको भून लेना है ताकि ये सारे मसाले एक जगह इकट्ठा होने लगे। उसके बाद यहाँ पे यहाँ पे दो teaspoon Kashmiri red chilli powder, दो टीस्पून यहाँ पे धनिया powder, one teaspoon garam masala powder, one four teaspoon यहाँ पे हल्दी पाउडर और वन फोर टी स्पून यहाँ पे हमने डाल दिया है काली मिर्च पाउडर। इन मसालों को बहुत अच्छी तरीके से मिक्स करेंगे लो फ्लेम पर। फिर एक टेबल स्पून नमक ऐड कर देंगे। इनको भी मिक्स कर लेने के बाद यहाँ पे देखिए हमने ले लिया है फ्रेश मटर। यहाँ पे एक कप फ्रेश मटर मैंने लिया है। इसको डाल लेने के बाद मिक्स कर लेंगे और आपको यहाँ पे सब चीज़ ड्राई ड्राई लग रहा होगा। यहाँ पे लो फ्लेम पर ही हमें मिक्सिंग करना है। अभी कुछ भी पानी वगैरह हमने नहीं ऐड करा है। ड्राई मसाले के साथ अच्छी तरीके से पहले मटर को मिक्स कर लिया, फिर मेथी के साग को अच्छी तरीके से मैंने धो लिया था और रफली चॉप कर लिया है। इन्हें डालकर भी मिक्स कर लेने के बाद ये जब अच्छी तरीके से सारे मसाले इनमें अच्छी तरीके से मिक्स हो जाएँ, उसके बाद इसमें जो है हमने पानी ऐड करना है। तो बस यहाँ पे हम क्या करेंगे ना, दो से तीन कप के करीब पानी अच्छे से इसमें भर के ऐड कर देंगे। अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे और अब कुछ नहीं करना है, हमें ढक कर इसे पकाना है। तो इसे ढक कर हम लो टू मीडियम फ्लेम पर कुक करेंगे कम से कम 20 मिनट तक, ताकि मटर जो है अच्छी तरीके से जो है कुक हो जाए। तो बस इसे हम ढक कर 20 मिनट तक पकाएँगे। यहाँ पे पानी मैंने अच्छे क्वांटिटी में दे दिया है थोड़ा थोड़ा करके मैंने ऐड किया था, शुरू में मैंने नहीं ऐड करा। तो पानी डालकर मैंने मिक्स कर लिया है और पानी की क्वांटिटी आपको उतना ही रखिएगा जितना कि आपको ग्रेवी चाहिए। तो मैंने तीन कप इसमें डाल दिया है। अब देखिए क्या करने वाले हैं, यहाँ पे कलर के लिए यहाँ पे थोड़ा सा वन फोर टी स्पून के करीब चीनी ऐड कर दीजिए बस। इससे क्या होगा ना, कलर बहुत अच्छा आता है, मटर हमारे हरे हरे ही दिखेंगे, साग भी हमारा जो है ना उसका कलर ख़राब नहीं होगा, वो ग्रीन ग्रीन बना रहेगा, आपका सब्जी देखने में प्रेजेंटेबल लगेगा। बस इसको ढककर जो है हमने बताया बीस मिनट तक पकाएँगे इसको लो टू मीडियम फ्लेम पर। अब एक काम कर लेते हैं, यहाँ पे देखिए मैंने 15 से 20 काजू को जो है 10 मिनट तक गर्म पानी में भिगो लिया था। अब इसका हमें जो है ना पेस्ट तैयार करना है। अब क्या करेंगे, इसको मिक्सर ग्राइंडर में डाल लेंगे और वन फोर टी स्पून यहाँ पे अमचूर पाउडर डालकर इसका हमें पेस्ट तैयार कर लेना है। अब देखिए यहाँ पे 20 मिनट हो चुके हैं और ये देखिए अच्छी तरीके से मटर गल चुका है। तब डाल देंगे हम यहाँ पे तैयार किया हुआ अपना वेगन मलाई। तो यहाँ पे हम दूध वाला मलाई का यूज़ नहीं करने वाले, इसलिए हम वेगन मलाई का यूज़ कर रहे हैं। उसको डालकर मिक्स करने के बाद यहाँ पे दो टीस्पून के करीब कसूरी मेथी को क्रश करके ऐड कर दिया।
अच्छी तरीके से इसको मिक्स कर लेंगे, बस। अब कुछ नहीं करना है, इसको ढक कर जो है हमें 10 मिनट तक और शिमर करना है लो फ्लेम पर। तो 10 मिनट तक इसे हम शिमर कर लेते हैं मतलब पका लेते हैं। तो देखिए 10 मिनट बाद हमारी सब्ज़ी बनके तैयार है। ओ माय गॉड, आप इसका कलर देखिए कितना ज़्यादा अमेजिंग लग रहा है ये। ये खाने में भी वाकई बहुत टेस्टी लगता है। आपके नॉर्मल जो मलाई वाले मेथी मटर मलाई से ना, ये वाकई बहुत टेस्टी लगने वाला है। आपको बिल्कुल पहचान में नहीं आएगा कि आपने उसका सब्सटीट्यूट यूज़ किया है। बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और हेल्दी ऑप्शन है। जब आप बनाएंगे तब जाके आपको विश्वास होगा। बहुत ही ज़्यादा अमेजिंग रेसिपी है, इसको बनाइए, अपने फीडबैक मेरे साथ शेयर कीजिए। फिर मिलेंगे, तब तक के लिए गुड बाय और चैनल को कर दीजिए सब्सक्राइब।